क्या आपकी अच्छाई के कारण बहुत बार लोग आपको फॉर ग्रांटेड लेते हैं या आपको हर्ट करते हैं? आप हद से ज़्यादा अच्छे हो। अगर हाँ, तो आज का वीडियो खास आपके लिए है। एंड तक देखते रहिए क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगी फाइव टिप्स जो आपको फॉलो करने हैं कि आप थोड़े से कम अच्छे बनो कि लोग आपका फ़ायदा ना उठा सकें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि अच्छा नहीं बनना चाहिए, लेकिन जब हम हद से ज़्यादा अच्छे बनते हैं ना, तो हम खुद को नुकसान पहुंचाते हैं और वो सही नहीं है। पहला टिप, अगर आप हद से ज़्यादा अच्छे बनना बंद करना चाहते हो तो आप नो कहना सीखो। आप लोगों को मना करना सीखो। हर बार आपको हाँ करने की ज़रूरत नहीं है, हर बार आपको हर एक के लिए हर चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी मना करने में कोई बुराई नहीं है। कभी-कभी अपने बारे में सोचो। आप सिर्फ हाँ तब करो जब आप कोई काम करना चाहते हो, जब आपके पास उस काम करने के लिए टाइम है और जब आपको लगता है कि फ़ायदा होगा वो काम करके, या तो आपको या किसी और को, बट आपके टाइम के वर्थ है वो काम। इसलिए मत करो क्योंकि आप किसी को हर्ट नहीं करना चाहते हो, आप किसी को मना नहीं कर सकते हो, आप प्रेशर फील कर रहे हो। सेकंड टिप पहले टिप के साथ ही चलता है कि कभी भी हाँ करने से पहले आप सोचने का वक्त लो। आप कभी भी एकदम से हाँ मत करो। जब कोई आपसे कुछ पूछता है ना, बिकॉज़ आपका नेचुरल रिएक्शन है हाँ करना, तो आपने हाँ नहीं करनी है, आपने कहना है सोच के बताता हूँ, अपना स्केड्यूल देख के बताता हूँ। थोड़ा सा वो समय लो और उस समय में आपको एक्चुअली में सोचना है कि आप ये काम करना चाहते हो एंड क्यों करना चाहते हो। अगर आपके पास कोई अच्छा रीज़न है वो काम करने के लिए तो ही करो। अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप हाँ करके खुद पागल हो जाओगे, आप बहुत ज़्यादा बिजी हो जाओगे, आप अपनी हेल्थ को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो, आप अपनी relationships को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो, तो फिर आपने मना करना है। तो वो थोड़ा सा टाइम लोगे ना, तो जो आपको इम्पल्स है ना एकदम से हाँ बोलने का, वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। थर्ड टिप, सॉरी केवल तब बोलो जब आपने सच में कुछ गलत किया है या आपने सच में किसी को हर्ट किया है। छोटी-छोटी बातों पे सॉरी नहीं बोलना है, आ, बिना गलती के सॉरी नहीं बोलना है। हाँ, कभी-कभी बोलना पड़ता है या कभी-कभी बोलने में बुराई नहीं है, बट अब जो आपको आदत है ना ये सॉरी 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 बोलने की, ये चीज़ आपको ख़त्म करनी है। ये चीज़ आपको अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट रखो, अपनी वैल्यू पहचानो कि सामने वाला भी आपकी वैल्यू करे। फोर्थ टिप, अपने आप को दूर कर लो उन लोगों से जो केवल आपको यूज़ करते हैं। आपको पता है कि कौन जेन्युइन है और कौन सिर्फ तब आपके पास आता है जब उसको आपकी ज़रूरत होती है, लेकिन वो कभी भी आपको मदद करने के लिए अवेलेबल नहीं होता है और जब उसको ज़रूरत नहीं होती है आपको याद भी नहीं करता है। ऐसे लोगों से दूर रहो बिकॉज़ ऐसे लोगों के साथ रह के कोई फ़ायदा नहीं है। वो बस आपको यूज़ करते रहेंगे, आप यूज़ होते रहोगे एंड आप एंड में अपने बारे में अच्छा फील नहीं करोगे और वो भी आपको फॉर ग्रांटेड ही ले रहे हैं। एंड फिफ्थ स्टेप, अपने लिए टाइम बनाना शुरू करो। डेली आपको कम से कम आधा घंटा, एक घंटा टाइम निकालना है जिसमें आप वो करोगे जो आप करना चाहते हो, जिसमें आपको खुशी मिलती है। अपना कोई हॉबी हो, अपना कोई मनपसंद चीज़ हो, जो भी है, पर आपने अपने लिए टाइम निकालना है, एक्चुअली में निकालना है वो टाइम। जब आप ऐसा करोगे ना, अपने लिए टाइम निकालोगे तो आप खुद से और प्यार करने लगोगे और खुद की वैल्यू और खुद की खुशी की वैल्यू पहचानने लगोगे। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अपनी सोच कमेंट्स में ज़रूर बताना और अगर अभी तक आपने नहीं किया है, मुझे ऐसे डेली वीडियोस के लिए फॉलो करिए।